Welcome to my channel दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं टॉप टेन DSLR कैमरे के बारे में जो कि अंडर होंगे फिफ्टी थाउज़ेंड के। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमारा नंबर टेन कैमरा है निकॉन थर्टी टू हंड्रेड जिसका मेगापिक्सल है ट्वेंटी फोर पॉइंट टू मेगापिक्सल। इसका जो डिस्प्ले है ये थ्री इंच का डिस्प्ले है और टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलेगा आपको इसमें। इसमें कंटिन्यूस शूटिंग आप कर सकते हैं फोर एफ पी एस तक और मैक्सिमम इसका रिजोल्यूशन है nineteen twenty into ten into eighty pixels का। इसका जो रेंज है इंडिया में thirty nine thousand nine hundred and fifty rupees इसका प्राइस है। दोस्तों नंबर नाइन पे हमारे लिस्ट में है निकॉन थर्टी टू हंड्रेड। बहुत ही बेहतरीन एक और कैमरा है ये। उसका प्राइस नंबर टेन से थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा है। इसका प्राइस है forty thousand five hundred ninety rupees. Megapixel आता है इसमें ट्वेंटी टू पॉइंट फोर मेगापिक्सल है। इसका लेंस जो है निकॉन एफ माउंट है। इसका जो डिस्प्ले है ये आपको टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलता है। इसमें आपको तीन इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाता है। इसका शूटिंग स्पीड है फाइव एफ पी एस का और मैक्सिमम इसका रिजोल्यूशन है nineteen twenty into ten eighty megapixel का इसका रिजोल्यूशन है। चालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये में बहुत ही बेहतरीन एक और कैमरा है ये। नंबर नाइन पे हमारे लिस्ट में है। दोस्तों नंबर एट पे है कैनन ईओस टू हंड्रेड डी। बहुत ही बेहतरीन कैमरा है। प्राइस की थोड़ी सी ज़्यादा है हमारे नंबर नाइन से। इसकी प्राइस आपको पड़ेगी forty seven thousand eight hundred ninety one rupees in Indian currency. बताना चाहूँगा इसका जो मेगापिक्सल है ये ट्वेंटी फोर पॉइंट टू मेगापिक्सल का कैमरा है, जिसका डिस्प्ले तीन इंच का है। Vari angle touch screen display मिल जाता है आपको। काफ़ी बेहतरीन अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले आपको इसमें मिल जाएगा। इसका शूटिंग स्पीड है फाइव एफ पी एस और मैक्सिमम इसका रिजोल्यूशन है full H D one zero eight zero pixel के हिसाब से ये वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है और फोटोज़ आपकी कैप्चर कर सकता है। प्राइस एक बार फिर से बताना चाहूँगा, इसका प्राइस है forty seven thousand eight hundred ninety one rupees in Indian currency. दोस्तों नंबर सेवन पे हमारी लिस्ट में है Canon one five zero zero D, Canon fifteen hundred D. बताना चाहूँगा इसका भी मेगापिक्सल twenty two point twenty four point two megapixel का है। फुल टच स्क्रीन तीन इंच का इसमें डिस्प्ले मिल जाता है आपको। काफ़ी अच्छा इसका डिस्प्ले मैं बोलूँगा आपको इस रेंज में, जो कि thirty six thousand six hundred eighty four rupees का ये कैमरा है। तो इस रेंज में आपको जो इसका टच स्क्रीन मिलता है काफ़ी बेहतरीन है। कंटिन्यू शूटिंग अगर स्पीड की इसकी बात करूँ तो मैं फाइव एफ पी एस का इसका शूटिंग स्पीड है और मैक्सिमम इसका रिजोल्यूशन है फुल एच डी में ये फोटोग्राफी कर सकता है वन ज़ीरो एट ज़ीरो पिक्सल के हिसाब से। तो रेंज के हिसाब से बहुत ही कम प्राइस में अच्छा एक कैमरा बताना चाहूँगा। ये निकॉन कैनन फिफ्टीन हंड्रेड डी है, thirty six thousand six hundred eighty four rupees. दोस्तों हमारे नंबर सिक्स लिस्ट में है निकॉन डी थर्टी फोर। बहुत ही बेहतरीन एक और कैमरा है ये बोलना चाहूँगा आपको। उसका भी मेगापिक्सल twenty four point two megapixel का है और इसका जो डिस्प्ले है ये तीन इंच का है, लेकिन ये स्क्रीन टच डिस्प्ले नहीं आता है इसमें। फाइव एफ पी एस का इसका शूटिंग स्पीड है और फुल एच डी में ये आपको फोटोग्राफी का मज़ा देता है वन ज़ीरो एट ज़ीरो पिक्सल के हिसाब से। इंडियन करेंसी में इसका प्राइस है thirty six thousand eight hundred and eighty six rupees.
दोस्तों नंबर फाइव पर है हमारे पास Canon EOS eight hundred D. बहुत ही बेहतरीन कैमरा बताना चाहूँगा एक और बार इसको मैं आपको। इसमें सेंसर मिल जाता है आपको A P S C C MOS sensor मिल जाता है इसमें। मेगापिक्सल की बात करूँ तो 24.2 मेगापिक्सल के साथ आता है और लेंस माउंट की बात करूँ इसकी तो Canon E F E F S इसमें आपको लेंस माउंट मिलता है। डिस्प्ले इसका तीन इंच का बहुत ही ज़बरदस्त डिस्प्ले इसमें मिलेगा आपको। और कंटिन्यूस शूटिंग की इसकी स्पीड की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा है बाकी कैमरा से। सिक्स एफ पी एस के हिसाब से ये शूटिंग स्पीड है इसकी और मैक्सिमम रिजोल्यूशन है इसका six thousand into four thousand pixel का। बताना चाहूँगा इसकी price in Indian currency forty seven thousand nine hundred ninety rupees है। दोस्तों नंबर फाइव पर है हमारे पास निकॉन डी फिफ्टी थ्री। ये जो कैमरा है इसका प्राइस है इंडियन करेंसी में thirty three thousand eight hundred fifty rupees. बोलना चाहूँगा अगर जो भी स्टार्टिंग फ़ोटोग्राफी स्टार्ट करना चाहते हैं तो उस कैमरा रेंज से कर सकते हैं। काफ़ी कम रेंज में बेहतरीन क्वालिटी वाला कैमरा ये मिल जाता है। सेंसर्स भी इसमें A P S C C MOS sensor इसमें मिल जाएगा आपको। मेगापिक्सल 24.2 मेगापिक्सल इसमें मिल जाता है और लेंस माउंट मिलता है इसमें निकॉन डी एक्स का। 3.2 इंच का इसमें आपको स्क्रीन मिल जाता है और उसका कंटिन्यूस शूटिंग स्पीड है 5 एफ पी एस तक और मैक्सिमम इसका वीडियो रिजोल्यूशन है 1080। इट मीन्स आपको इसमें एच डी शूटिंग और एच डी फ़ोटोज़ की क्लियरिटी मिल जाती है। प्राइस इसका एक बार फिर से बताना चाहूँगा आपको thirty three thousand eight hundred and fifty rupees in Indian currency. Number three पे हमारी लिस्ट में है Sony Alpha A sixty eight K. बताना चाहूँगा इसमें भी वही सेंसर मिल जाएगा आपको A P S C C MOS. Megapixel बताना चाहूँगा 24.2 मेगापिक्सल का ये आता है और लेंस माउंट आपको इसमें सोनी का ए माउंट मिलेगा। सेंसर इसमें लगा हुआ है, टू स्क्रीन इसमें लगी हुई है 2.7 इंच की T F T L C D screen आपको इसमें मिलेगी। स्क्रीन उसकी इतनी खास नहीं है, लेकिन बाकी जो उसका शूटिंग स्पीड है एट एफ पी एस के हिसाब से और मैक्सिमम इसका वीडियो रिजोल्यूशन है 1080 पिक्सल। इट मीन्स आपको फोटोग्राफी का बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन मिलता है। लेकिन इसकी स्क्रीन उतनी खास ना ना भी हो तो भी इसमें आपको बाकी फ़ोटो क्लियरिटी और आपकी वीडियो क्लियरिटी काफ़ी हद तक बहुत अच्छी मिलने वाली है। एच डी में 1080 पिक्सल के हिसाब से इंडियन करेंसी में इसका प्राइस है forty five thousand four hundred ninety rupees. दोस्तों हमारे पास है हमारी नंबर टू लिस्ट में Canon E O seven fifty D. बताना चाहूँगा बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन कैमरा इसको बोलना चाहूँगा मैं। इसका sensor A P S C C MOS sensor इसमें मिलेगा आपको। मेगापिक्सल इसका 24.2 मेगापिक्सल लेंस जो माउंट है इसका कैनन ई एफ एस इसमें एक लेंस माउंट आता है। थ्री इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले आपको इसमें मिल जाएगा। काफ़ी ज़बरदस्त इसमें टच स्क्रीन डिस्प्ले दिया हुआ है। कंटिन्यूस शूटिंग इसकी स्पीड है फाइव एफ तक और मैक्सिमम वीडियो रिजोल्यूशन है 1080 पिक्सल्स का। इट मीन्स आप इसमें एच डी वीडियो शूटिंग कर सकते हैं और आप एच डी फ़ोटोज़ निकाल सकते हैं, वो भी बहुत ही कम प्राइस में thirty nine thousand nine hundred ninety rupees in Indian currency इसका प्राइस है। हमारी नंबर टू में लिस्ट में होने का इसका एक और मेन रीज़न ये है कि इसका जो टच स्क्रीन डिस्प्ले है और सेंसर्स जो इसमें है Canon E F S sensor, बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन डिस्प्ले आपको फोटोग्राफी में इसमें मज़ा देता है ये। और thirty nine thousand nine hundred ninety rupees में काफ़ी किफ़ायती रेंज में इस टाइप का कॉम्बिनेशन आपको मिलता है, बहुत ही रेयर कॉम्बिनेशन बोलना चाहूँगा। और चलते हैं हमारे आज के हमारे नंबर वन लिस्ट में। दोस्तों हमारे नंबर वन लिस्ट में है Nikon D thirty five hundred. ये कैमरा बिगनर्स के लिए बहुत ही बेहतरीन कैमरा बोलना चाहूँगा इसको। इस कैमरे का प्राइस बहुत ही कम होने के साथ साथ बहुत ही बेहतरीन कैमरा इसको बोलना चाहूँगा। इसका प्राइस है thirty four thousand four hundred and fifty rupees. काफ़ी कम रेंज में बहुत ही बेहतरीन कॉम्बिनेशन वाला कैमरा आपको मिल जाता है। DSLR टाइप का कैमरा है ये, इसमें सेंसर है A P S C sensor इसमें लगा हुआ है। मेगापिक्सल इसका बताना चाहूँगा twenty four point two megapixel के साथ आता है। और निकॉन लेंस माउंट जो मिलेगा आपको इसमें निकॉन एफ डी एक्स मिल जाएगा। तीन इंच की स्क्रीन है, लेकिन काफ़ी बेहतरीन हद तक क्वालिटी वाली स्क्रीन इसमें दी गई है। और जो मैक्सिमम इसका शूटिंग स्पीड है फाइव एफ पी एस क्या है, इसका रिजोल्यूशन बोलना चाहूँगा फुल एच डी है one zero eight zero pixel का। और यूज़र लेवल बिगनर के लिए काफ़ी बेहतरीन हद तक बेस्ट कैमरा अब तक बोला बोलना चाहूँगा Nikon D fifty D thirty five hundred. हमारे लिस्ट में नंबर वन पे Nikon D thirty five hundred ये कैमरा है। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए और वीडियो के एंड में ज़रूर आप कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, ताकि मैं ऐसे वीडियोस आपके लिए और लाता रहूँ। और कौन से कैमरे के ऊपर आपको डिटेल वीडियो चाहिए आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं डेफिनेटली उसके ऊपर डिटेल वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। थैंक यू सो मच मेरा वीडियो देखने के लिए। Have a nice day.